Hello students, important water bodies की इस सीरीज में आपका स्वागत है। स्टूडेंट्स, आज हम बात करेंगे सांभर लेक के बारे में। सांभर नाम की ये जो झील है, जिसे सांभर सोल्ट वाटर लेक के रूप से भी जानते हैं, ये राजस्थान के अंदर सिचुएटेड है स्टूडेंट्स। तो सांभर नाम की जो झील है, जिसे सोल्ट वाटर लेक के रूप से जानते हैं, राजस्थान के अंदर सिचुएटेड है। तो आप राजस्थान में सिचुएटेड होने की वजह से सोच सकते हो कि वहाँ पे जो टेम्परेचर है वो ज़्यादा रहता है। समर के समय में 50 डिग्री के अराउंड वहाँ पे टेम्परेचर पहुँच जाता है। इसके अलावा जो टेम्परेचर ज़्यादा होगा तो इसकी वजह से आपको टू मच जो वाटर का इवोपरेशन है वो भी देखने के लिए मिलता है। और अगर हम बात करें प्रेसिपिटेशन है वो काफ़ी कम है राजस्थान के अंदर। तो ये एक फैक्टर है इसकी सोल्ट वाटर लेक क्रिएट होने के बिहाइंड में। और भी काफ़ी सारे फैक्टर्स हैं जो इसको सोल्ट वाटर लेक बनाने के बिहाइंड के फैक्टर हैं। स्टूडेंट्स, अगर हम बात करें सांभर सोल्ट लेक के बारे में, तो सांभर सोल्ट लेक जो है इंडिया की सबसे लार्जेस्ट सॉल्ट वाटर लेक है इनलैंड एरिया के अंदर। जो ज़मीन का जो हिस्सा है, जो ज़मीनी जो हिस्सा है उसके अंदर सबसे बड़ी सॉल्ट वाटर लेक है ये इंडिया की sambhar jhil. स्टूडेंट, sambhar jhil जो है इसका जो यहाँ पे हम बात करें लोकेशन की, तो राजस्थान के अंदर जो राजस्थान की कैपिटल है जयपुर, उसी के पास में ये सिचुएटेड है सांभर नाम की ये जो झील है वो। अगर हम बात करें इसका एरिया वाइज या डिस्ट्रिक्ट वाइज ये कहाँ पे सिचुएटेड है, तो तीन ऐसे डिस्ट्रिक्ट हैं जिसके अंदर ये अपना जो एरिया है वो शेयर करती है, जिसमें अजमेर के साथ अपनी बॉर्डर शेयर करती है और नागौर और जो जयपुर डिस्ट्रिक्ट है उसके अंदर में ये गिरती है। स्टूडेंट्स, क्या हमको डिस्ट्रिक्ट्स याद रखने चाहिए किसी भी लेक के बारे में या किसी भी प्रोटेक्टेड एरिया या कोई इम्पोर्टेंट हमारे इन्वायरमेंट से रिलेटेड बॉडी है उसके बारे में? स्टूडेंट्स, यूपीएससी ने कभी इतना डिटेल में क्वेश्चंस तो नहीं पूछे हैं, बट 2020 के अंदर में 2020 के समय में एक क्वेश्चन इस तरीके से पूछ लिया गया था। डेजर्ट नेशनल पार्क से रिलेटेड वो क्वेश्चन था। उसके अंदर बताया गया था एक स्टेटमेंट में कि क्या डेजर्ट नेशनल पार्क जो है वो अपनी बाउंड्री एक डिस्ट्रिक्ट के अंदर शेयर करता है या दो डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर वो शेयर करता है अपनी बाउंड्री। तो ऐसा एक स्टेटमेंट ज़रूर पूछा था, तो आपको रीड कर लेना चाहिए। हो सकता है कि कोई यहाँ पे यूनिक कैरेक्टरिस्टिक फीचर हो तो पूछ लिया जाए आपसे जो क्वेश्चन है वो। तो सबसे largest inland salt water lake है इंडिया की ये sambhar jhil, जो राजस्थान के अंदर सिचुएटेड है, जयपुर के पास में, नागौर, अजमेर और जो जयपुर डिस्ट्रिक्ट है उसके अंदर अपनी जो बाउंड्री है वो ये शेयर करती है। स्टूडेंट्स, हमारी गवर्नमेंट के द्वारा सांभर झील को इम्पोर्टेंट जो वेटलैंड है, जो रामसर कन्वेंशन है जिसके अंदर wetlands को डेजिग्नेट किया जाता है, तो उसके अंदर ramsar site के अंदर इंडियन गवर्नमेंट ने इसको यहाँ पे चिन्हित किया है, इसको डेजिग्नेट किया है एक इम्पोर्टेंट ramsar site के रूप में। स्टूडेंट्स, वाटर वेटलैंड होने की वजह से और हमारा जो इंडिया है वो सेंट्रल एशियन फ्लाईवे के अंदर गिरता है, तो हमें पता है कि जो विंटर का जो समय होता है, जो विंटर के समय में सेंट्रल एशिया से काफ़ी सारे बर्ड्स हैं जो इंडिया में आते हैं, जिसे हम विदेशी मेहमान के रूप में जानते हैं। और हमारी जो एक परंपरा भी रही है अतिथि देवो भव की, जो प्रेजेंट समय में आपको इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा जो G20 की समिट ऑर्गेनाइज की जाएगी इंडिया के अंदर नेक्स्ट, उसका भी जो लोगो है वहाँ वो हमने वासुदेव कुटुम्बकम का जो लोगो है वो शो किया है। वो शो किया है कि इंडिया यहाँ पे सभी को welcome करता है और ये कंप्लीट जो ग्लोब है वो एक ही फैमिली का एक हिस्सा है। स्टूडेंट्स, इम्पोर्टेंट वेटलैंड होने की वजह से यहाँ पे जो सेंट्रल एशियन फ्लाईवे में भी गिरने की वजह से ये जो sambhar lake है इसके अंदर आपको विंटर के समय में काफ़ी सारे जो माइग्रेटरी बर्ड्स हैं वो आते हुए दिखाई देते हैं। बट यहाँ पे 2020 का जो समय था, 2019-20 का जो समय था, उस समय ऐसी यहाँ पे सिचुएशन क्रिएट हुई कि अराउंड 20,000 के आसपास जो माइग्रेटरी बर्ड्स हैं उनकी डेथ हो गई थी sambhar lake के पास में। तो ये आपको पता होना चाहिए कि वहाँ पे कुछ ऐसी सिचुएशन क्रिएट हुई थी कि जिसकी वजह से काफ़ी सारे जो माइग्रेटरी बर्ड्स हैं उनकी डेथ वहाँ पे हुई थी। ये भी एक टॉपिक था पिछले रिसेंट कुछ ईयर्स में। एवियन बोटुलिज्म के नाम से वो वायरस है या जो भी सिचुएशन है वो क्रिएट हुई, जिसकी वजह से काफ़ी सारे जो माइग्रेटरी बर्ड हैं उनकी वहाँ पे डेथ की जो news है वो निकल के आई थी। स्टूडेंट्स, अगर हम बात करें sambhar lake के बारे में, तो sambhar lake का बेसिकली जो डेप्थ है वो यहाँ पे इंक्रीज और डिक्रीज करता है। जब यहाँ पे वाटर की अवेलेबिलिटी होती है तो डेप्थ काफ़ी नीचे तक चला जाता है, बट समर के समय में हमको देखने को मिलता है, even the just before the monsoon period से जस्ट पहले हमको देखने के लिए मिलता है कि इसकी जो डेप्थ है वो काफ़ी कम यहाँ पे ऑब्जर्व की जाती है, sambhar lake की जो डेप्थ है। अगर हम बात करें sambhar lake के यहाँ पे जो रिवर हैं जिनसे ये वाटर यहाँ पे रिसीव करती हैं, तो 6 कुछ रिवर बताई गई हैं, 6 कुछ ऐसी नदियाँ बताई गई हैं जिससे ये अपनी जो पानी है वो इनटेक करती है, जिसके अंदर वहाँ पे जो सामोद है, मेड़ता है, खंडेला है, खारी है एंड रूपनगढ़ नाम से कुछ नदियाँ हैं जिनसे ये अपना पानी है वो यहाँ से रिसीव करती है। Student, Sambhar lake surrounded by the Aravalli hills, Aravalli hills से ही चारों तरफ से घिरी हुई है। और ऐसा भी बताया जाता है कि sambhar lake जो बनी है अरावलीज के डिप्रेशन की वजह से ये यहाँ पे क्रिएट हुई है sambhar lake. अगर हम बात करें यहाँ पे पाई जाने वाली वेजिटेशन के बारे में, तो यहाँ पे आपको जो जीरोफाइट टाइप की जो प्लांटेशन है, जीरोफाइट टाइप की जो वेजिटेशन है वो आपको देखने के लिए मिलती है, क्योंकि वहाँ की जो क्लाइमेटिक कंडीशन है, वहाँ की जो ज्योग्राफिकल सिचुएशन है उसको देखते हुए इसी तरीके का जो प्लांटेशन है या वेजिटेशन है वो आपको देखने के लिए मिलेगा।
जो माइग्रेटरी बर्ड यहाँ पे मोस्टली विजिट करते हैं उनमें है ग्रेट इंडियन फ्लेमिंगो जो है, इसके अलावा पेलिकन है, वाटरफॉल्स हैं, ये आपको वहाँ पे देखने के लिए मिलते हैं। ये वो माइग्रेटरी बर्ड हैं जो मोस्टली यहाँ पे विजिट करते हैं विंटर के समय में। अगर हम बात करें प्रेजेंट कंटेक्स्ट में जो sambhar lake किस किस वजह से news में है, तो स्टूडेंट्स हमारी गवर्नमेंट के द्वारा, यूनियन गवर्नमेंट के अंदर जो मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म है उसके द्वारा 2014-15 के समय एक स्कीम लॉन्च की गई थी। स्कीम का नाम था स्वदेश दर्शन स्कीम। तो स्वदेश दर्शन स्कीम के थ्रू गवर्नमेंट के द्वारा यहाँ पे काफ़ी सारी जो सर्किट्स हैं वो डेवलप की गई हैं। उसके अंदर एक सर्किट है डेजर्ट सर्किल। डेजर्ट सर्किल का ही पार्ट है हमारी ये जो sambhar lake है, डेजर्ट सर्किल का पार्ट है। इसके अलावा राजस्थान गवर्नमेंट ने इसको इम्पोर्टेंट टूरिस्ट जो डेस्टिनेशन है उसके रूप में भी शो किया है, उसके रूप में डेवलप करने की कोशिश की है। सोल्ट ट्रेन वहाँ पे चलाई गई है। सोल्ट ट्रेन बेसिकली जो सोल्ट वहाँ पे प्रोड्यूस होता है उसको जहाँ पे रिफाइनिंग के लिए लेके जाता है, तो उसके लिए जो सोल्ट ट्रेन है वो भी अभी रिसेंटली वहाँ पे स्टार्ट की गई है। स्टूडेंट्स, इसके अलावा अगर हम बात करें टेम्परेरी शेल्टर्स हैं वो राजस्थान की गवर्नमेंट के द्वारा वहाँ पे क्रिएट किए गए हैं। अब ये टेम्परेरी शेल्टर किसके लिए क्रिएट किए गए हैं? टेम्परेरी शेल्टर है माइग्रेटरी बर्ड्स के लिए, क्योंकि 2019 में जिस तरीके से माइग्रेटरी बर्ड्स की वहाँ पे डेथ हुई, उसके बाद में राजस्थान की गवर्नमेंट के द्वारा वहाँ पे जो आने वाले जो माइग्रेटरी बर्ड हैं उनके लिए कुछ टेम्परेरी जो शेल्टर हैं उनको क्रिएट किया गया है। तो ये कुछ वहाँ पे जो इम्पोर्टेंट प्रेजेंट समय का जो वहाँ पे कंटेक्स्ट है उसके बारे में हमने डिस्कस किया। अरावली हिल्स से चारों तरफ सराउंडेड है हमारी ये जो sambhar lake है। इसके अलावा लार्जेस्ट इंडिया का इनलैंड अगर हम बात करें सोल्ट के प्रोडक्शन के रूप में जाना जाता है, और राजस्थान का जो मैक्सिमम लार्ज सबसे ज़्यादा जो सोल्ट का जो प्रोडक्शन होता है वो इसी sambhar lake से हमको देखने के लिए मिलता है। इम्पोर्टेंट वेटलैंड है तो हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, आपको पता होना चाहिए कि sambhar lake कहाँ पे सिचुएटेड है। तो स्टूडेंट्स ये कुछ हमने sambhar lake से रिलेटेड कुछ फैक्ट्स है जिनको हमने डिस्कस किया। अब नेक्स्ट लेक्चर में कोई दूसरी वाटर बॉडी के बारे में डिस्कस करते हैं, तो जब तक के लिए आप बने रहिए हमारे साथ। Thank you students, thank you very much.